नमस्कार, आप देख रहे हैं Dainik Bhaskar Uttarakhand uttarPradesh। मैं हूं आपके साथ Sapna Pandey. आइए डालते हैं एक नजर आज के सुर्खियों पर। हल्द्वानी में किशोरी से दरिंदगी का मामला आया सामने, जंगल में ले जाकर हैवानों ने किया सामूहिक दुष्कर्म, दो आरोपी गिरफ्तार। टीबी के मरीजों के लिए दवा लेकर ड्रोन पहुंचा टिहरी, सफल ट्रायल करने वाला देश का पहला एम्स बना ऋषिकेश। औली में 23 से 26 तक प्रस्तावित नेशनल स्कीइंग चैंपियनशिप हुई रद्द, बर्फ नहीं होने से लिया गया फैसला। पंतनगर विश्वविद्यालय के चौंतीसवें दीक्षांत समारोह में पहुंचे एनएसए अजीत डोभाल, राज्यपाल ने प्रदान की डॉक्टरेट ऑफ साइंस की मानद उपाधि। हल्द्वानी में तबादले के बाद भी स्कूल नहीं पहुंचे शिक्षक, छात्रों के भविष्य को लेकर अभिभावक संघ में आक्रोश। धामी कैबिनेट का फैसला, बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में बसे लोगों का होगा पुनर्वास, तीन महीने में बनेगी नीति। जोशीमठ के सुनील गांव में मकान झुके, रोपवे टावर के आसपास बढ़ रही है दरारें। पूर्व सीएम हरीश रावत की तबीयत बिगड़ी, देहरादून के मैक्स अस्पताल में भर्ती। एक रुपए में एक किलो मडुआ, मंत्रिमंडल में उत्तराखंड मिलेट मिशन योजना को मिली मंजूरी। कैबिनेट के फैसले से तहसीलदार को प्रमोशन का मौका, डीएम को वीआईपी ड्यूटी से मुक्ति। सलमान खुर्शीद को हाईकोर्ट से बड़ी राहत, सीएम योगी के लिए कहा था रिश्ते में हम आपके बाप लगते हैं, खेद जताने पर केस हुआ डिसमिस। U.P के उन्नाव में परीक्षा देने जा रही दसवीं की छात्रा से मारपीट, अगवा करने का प्रयास। स्कॉलरशिप स्कैम को लेकर U.P के कई शहरों में ईडी की रेड, फर्रुखाबाद और हरदोई के कॉलेजों में खंगाले जा रहे दस्तावेज। बांदा में बारात से लौट रही बोलेरो और स्कॉर्पियो बेकाबू होकर खाई में पलटी, चार की मौत, कई घायल। सीतापुर में भी कानपुर देहात जैसी घटना, अतिक्रमण हटाते समय बुलडोजर पहुंचा तो लग गई झोपड़ी में आग, महिला हुई गिरफ्तार। गोरखपुर में हाथी का आतंक, यज्ञ के दौरान दो महिलाओं समेत तीन को रौंदा, सभी की हुई मौत। जनता दरबार में अफसरों पर सख्त हुए सीएम योगी, बोले लापरवाही करने वालों को बांधना होगा बोरिया बिस्तर। सीएम योगी के भारत हिंदू राष्ट्र बनाने के दावे पर रामगोपाल यादव ने कसा तंज, कहा देश पहले जैसा था वैसा ही रहेगा। मथुरा में श्री कृष्ण जन्मस्थान शाही ईदगाह मामले में सुनवाई टली, अगली तारीख 23 फरवरी को हुई तय। और कौशाम्बी में मंत्रातरण से इनकार पर महिला की गला घोंटकर हत्या, आरोपी पुलिस एनकाउंटर में गिरफ्तार। सुर्खियों में आज के लिए बस इतना ही। उत्तराखंड uttarPradesh की सभी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Dainik Bhaskar Uttarakhand uttarPradesh।